आज की स्टोरी का नाम है जादूई बेलन वाली बहू यहाँ कहानी एक छोटे से गाउं की है जहां पे बड़ा ही खुशार परिवार निवास करता था इस परिवार में दादा दादी माता पिता वेहन भाई और बहू सभी के वीच में महपत और सदा आदर का सम्मान करते थी यहाँ परिवार बहुत ही गरीबी में आरंग हुआ उनका साथ मिलके काम करना और संगर्श करने का जज़वा उनकी आर्थिक इस्तिती को आगे बढ़ा दिया बहु जिसका नाम गीता था वे बहुत ही समाजिक और साहसी महिला थी वहाँ सदेव अपने परिवार के साथ मिलके काम करती थी और उनका साथ देती थी बहुत दिनों तक वे घरों के कामों में लई देती थी और वे बड़ी ही संतूस्ची से ये समय बिताती थी एक दिन बहु बजा जाने की सोच रही थी क्योंकि नए कपड़े और कुछ समागरी लाने थी वहाँ अपनी इच्छाओं को पूरा करने के लिए अपनी पती से अनुमती लेती थी उसके पती की आठी इस्टिती खराब होनी की वज़े वे अपनी पत्नी को उसकी इच्छाओं के लिए मना कर देता है बहु जो अपने संवन्दों के साथ रहके हर समस्य का समाधान ढूलती थी क्या बहु इस समस्या का समधान ढूंग सकती है बहु की दिमाग में एक विचार आया अहां एक जादूई बेलन प्राप्त करके अपने इच्छाओं को पूरा कर सकती है बहु ने अपने दिमाद की कमजोरी को नकारती हुए वे अपने पती के साथ मार्केट चली जाती है जहां एक पुराने सादु बाबा नामक वैक्ती पहुचे हुए थे बहु ने जादूई बेलन के बारे में बाबा को सुनाया और उसे प्राप्त करने के लिए उनसे मदद मांगी बाबा ने बहु से कुछ अवशक उपाय करने के बाद उन्हें जादूई बेलन दिया फिर उसका उपयोग कैसे करते हैं वो सिखाया बहु खुश होकर घर लोटी और जादूई बेलन का उपयोग किया बहु का जादूई बेलन सबी के लिए बहुत ही अच्छी चीच सावित हुई अब वे जो भी चाहे वो बेलन से प्राप्त कर सकती थी, साथ ही वे समाज के लिए भी उपयोग करती थी बहु ने जादुई बेलन से अपनी परिवार की आर्थी किस्थिती को सुधारा और उन्होंने गाउं के अच्छे कामकाजी लोगों के लिए भी उप्योग किये आप सभी के इस्टोरी कैसी लगी अगर अच्छी लगी ते लाइक करें कमिल के सब्सक्राइब करें बाइब बाइब